पहला नंबर इनका नहीं आएगा क्योंकि तो घर के हैं, इनको बाद में दिया जाएगा। जब मेहमान आते हैं तो पहले मिठाई मेहमान को देते हैं ना, बाद में तुमको देते हैं, वैसा ही होता है। हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का sp यानी Secretarial Practice और आज हम पढ़ने जा रहे हैं chapter number two sources of corporate finance का एक और महत्वपूर्ण आंसर। जी हां दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार economics, OCM, sp, information technology और कॉमर्स के सभी सब्जेक्ट्स के इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। तो जरूर इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और अपना प्यार बरकरार रखिए। दोस्तों आज जो हम आंसर पढ़ने जा रहे हैं ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण आंसर है बोर्ड एग्जाम के लिहाज से। Today we are going to study about equity shares and features of equity shares. जी हां दोस्तों, पिछले वीडियो में दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा कि ओन्ड Capital और shares कितना ज्यादा मायने रखता है corporate finance के तौर पर। जी हां, Sources Of Corporate Finance में सबसे अहम ये shares ही होते हैं और इसके दो प्रमुख टाइप्स बताए जाते हैं, equity shares and preference shares. दोस्तों आप आपके सामने ये फोटोग्राफ में देख सकते हैं, इस स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं, हमारे टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है। Equity shares जो होते हैं ये एक टाइप है और दूसरा टाइप है preference shares. दोनों के अपने अपने मायने हैं। खास बात अगर यहां पर मैं आपको बताना चाहूं तो Equity Shares जो होते हैं वो, अ, equity shares with voting right वाले होते हैं और दूसरे equity shares with differential voting right, यानी यहां पर कुछ वोटिंग राइट से, अ, रिलेटेड डिफरेंशिएशन किया हुआ है। और preference shares की बात करें तो बहुत सारे टाइप्स हैं, क्यूमुलेटिव preference shares हैं, नॉन क्यूमुलेटिव हैं, पार्टिसिपेटिंग preference shares हैं, नॉन पार्टिसिपेटिंग भी हैं, कन्वर्टेबल, नॉन कन्वर्टेबल, इसके अलावा रिडीमेबल और इरिडीमेबल। इन सभी को हम डिटेल में हर वीडियो में पढ़ने वाले हैं। आज का ये वीडियो डेडिकेटेड है Equity Shares के बारे में, तो चलिए इक्विटी शेयर को बारीकी से समझ लेते हैं। जी हां दोस्तों, equity shares are known as ordinary shares. जी हां, किसी भी बड़े कंपनी के एक ऑर्डिनरी शेयर को इक्विटी शेयर कहा जाता है। ये वो शेयर हैं जो shareholder को उस कंपनी का मालिक बना देता है। जी हां दोस्तों, यहां कोई खास प्रेफरेंस नहीं मिलता और इसीलिए ये इक्विटी शेयर कहलाए जाते हैं। सिर्फ आपको कंपनी का एक छोटा सा हिस्सा मिल जाता है इन shares की बदौलत। Companies Act defines equity shares as those shares which are not preference shares. जी हाँ, कंपनीज एक्ट भी कहती है वो shares जिनके पास कोई खास प्रेफरेंस या प्राधान्य नहीं है उसे इक्विटी शेयर कहा जाता है। कुल मिलाकर के एक ऑर्डिनरी शेयर यानी कंपनी का हिस्सा। The above definition reveals that the equity shares do not enjoy preference for dividend, यानी कोई खास dividend एंजॉय नहीं करते Equity Shares. साथ ही साथ the equity shares do not have priority for repayment of capital at the time of winding up of the company. एक महत्वपूर्ण बात दोस्तों, Equity shares वो shares होते हैं जिन्हें प्राधान्य नहीं मिलता किसी भी चीज में। और यहां पर खास बात यह है कि रीपेमेंट ऑफ Capital यानी जितना पैसा लगाया है उसका रीपेमेंट अगर कंपनी बंद हो गई तो भी आपको पहले नहीं मिलेगा, उन्हें पहले मिलेगा जो प्रेफरेंस shareholders हैं। इसको हम बारीकी से आज ही समझने वाले हैं। फिलहाल सिर्फ इतना समझिए कि Equity Shares सिर्फ कंपनी के मालिक के तौर पर एक्ट करेंगे, फायदा हो नुकसान हो सभी इक्विटी shareholders को बराबर का झेलना पड़ेगा। Equity shares are fundamental source of financing business activities. Equity shareholders own the company and bear ultimate risk. जी हाँ, ये लाइन महत्वपूर्ण है। They are the owners, और यही आपको यहां पर समझ में आएगा, equity shareholders own the company, यानी आप मालिक बन जाते हैं। और जब आप किसी बिजनेस के मालिक हैं तो आपको जाहिर सी बात है प्रॉफिट लॉस ये सब झेलना तो पड़ेगा, and bear ultimate risk associated with the ownership. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटी सी बात आप समझ पाए होंगे कि इक्विटी शेयर अल्टीमेटली एक ऑर्डिनरी शेयर ही होता है। जी हाँ दोस्तों, equity shareholders do not carry any fixed commitment of dividend, यानी ये शेयर खरीदने पर आपको कमिटमेंट कुछ नहीं मिलेगा कि आपको dividend या इंटरेस्ट या ब्याज कह सकते हैं आम भाषा में, ये मिलेगा ही। अगर कंपनी को फायदा हुआ तो वो उसमें से आपको कुछ dividend दे देगी, लेकिन कोई फिक्स्ड dividend आपको नहीं मिलने वाला। They are paid dividend at the rate recommended by the board of directors only. If there is no profit, no dividend will be payable. जी हां दोस्तों, अगर कोई प्रॉफिट नहीं होता तो कोई dividend नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों similarly if there is less profit, lesser dividend will be paid. Thus the fortune of equity shareholders is tied up with the ups and downs of the company, यानी कंपनी के उतार चढ़ाव के साथ इक्विटी shareholders का नसीब जुड़ा हुआ होता है। If the company is successful, they enjoy great financial rewards, and if the company fails, the risk falls mainly on them. यानी फायदा होता है तो बहुत ज्यादा फायदा इक्विटी shareholders को मिलेगा ही, जाहिर सी बात है वो तो मालिक हैं कंपनी के, लेकिन नुकसान हुआ तो बहुत ज्यादा नुकसान इक्विटी shares होल्डर को झेलना ही पड़ेगा। It is exactly because of this position equity share capital is known as venture capital or risk capital. जी हाँ, इसीलिए इस Capital का, इक्विटी Capital का दूसरा नाम Risk Capital भी रखा गया है। The owners of equity shares are real risk bearers. ये एक Risk ही तो उठा रहे हैं, बड़ा पैसा लगा रहे हैं, गारंटी कोई नहीं है कि मुनाफा की होगा या नहीं, श्योरली होगा या नहीं। बस अगर हो गया, बिजनेस चल पड़ा तो आपको जरूर फायदा होगा क्योंकि आप कंपनी के मालिक हैं। However equity shareholders participate in the management of their company. ये खासियत है और इसीलिए लोग Equity Shares खरीदते हैं दोस्तों, क्योंकि आप मालिक बन जाते हैं और आप मैनेजमेंट में हिस्सा ले सकते हैं जो दूसरे shareholders नहीं ले सकते। They are invited to attend general meetings. They are allowed to vote on all matters discussed at the general meeting. They elect their representatives to manage the company. यानी कंपनी को मैनेज करने के लिए वो चुनाव करेंगे, वो चुनेंगे कि कौन होगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, वो चुनेंगे कि मैनेज कौन करेगा कंपनी को उनके बिहाफ पे, और इसी प्रकार मीटिंग्स भी वो अटेंड कर पाएंगे। They elect their representatives to manage the company. Equity shareholders are thus Real owners of the company. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इक्विटी shareholder का एक शॉर्ट और ब्रीफ आइडिया आपको आ ही गया होगा। चलिए अब इन्हें डिटेल में समझते हैं features of equity shares के जरिए। तो दोस्तों बात जब करते हैं features of equity shares की तो कुल मिलाकर के 13 पॉइंट्स का आंसर है और इस आंसर को आसानी से समझने के लिए, लिख करके प्रैक्टिस करने के लिए और दिमाग में परमानेंट फिट करने के लिए हमारा SHORTCODE है नो PReFeRenCE। जी हां दोस्तों, नो PReFeReNCE। क्वेश्चन का नाम है features of equity shares और आंसर का नाम नो PReFeReNCE। जी हां दोस्तों, स्वभाव में ही सब कुछ है। Equity shares का स्वभाव ही है कि इसको कोई प्रेफरेंस नहीं देता, कोई तवज्जो नहीं देता, कोई अहमियत नहीं देता, लेकिन है तो ये मालिक, है तो ये ओनर, प्रॉफिट में इनका तो हिस्सा होगा ही, लॉस में भी होगा, और इसीलिए there is no preference to equity share. और हमारा SHORTCODE भी यही कहता है, 13 पॉइंट्स का ये आंसर, आंसर का नाम no PReFeReNCE, no preferential rights, no charge on assets, P से परमानेंट Capital, आर से Rights और Residential claimants, इसके अलावा एफ से फ्लक्चुएटिंग dividend, एफ से Face value, Market value, M से आर से Risk और Right issue, इसके अलावा Bonus issue और आखिर में Controlling power और Capital Appreciation. दोस्तों इन सभी पॉइंट्स को चलिए बारीकी से समझ लेते हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं और आपको इस SHORTCODE के जरिए लिख करके प्रैक्टिस करना है ताकि आप बेहतरीन तरीके से एग्जाम में इसे प्रेजेंट कर सकें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नो preferential rights. जैसा कि हमने डेफिनेशन में देखा शुरुआत में ही, इक्विटी shareholders वो, वो shares कैरी करते हैं जो किसी खास Rights को बिलोंग नहीं करते या उन होल्डर्स के पास उन shares के अंदर कोई खास Rights नहीं होते और इसीलिए they are not given any preference. याद रखिए, नो खास Rights, no preferential rights. Yes, equity shareholders do not enjoy preferential right in respect of payment of dividend. यानी जब dividend देने की बारी आएगी तो इक्विटी shareholders को कोई खास, अ, तवज्जो या प्रेफरेंस नहीं दिया जाएगा। They are paid dividend only after dividend on preference shares has been paid. यानी जो preference shareholders होते हैं उनको dividend दे देने के बाद अगर कुछ बचेगा तभी आपको दिया जाएगा। जी हां, अगर आप equity shareholders हैं तो preference shareholders का नंबर पहले आने वाला है dividend के अंदर, उसके बाद ही आपको दिया जाएगा dividend. बढ़ते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की ओर, no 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 charge on assets. जी हां, Assets पे आपका कोई मालिकाना हक नहीं है। You are not the owners of the asset, you are not going to take charge of the assets of the company, क्योंकि अल्टीमेटली कंपनी तो है, बड़ी सी जॉइंट स्टॉक कंपनी, आपने सिर्फ एक शेयर खरीदा है तो आप उस शेयर के मालिक हैं, आपकी वो प्रॉपर्टी है शेयर, आप Assets के मालिक नहीं बन जाते। Yes, the equity shares do not create any charge over assets of the company, यानी सब कुछ आखिर में तो कंपनी का है, आप कंपनी के शेयर के अधिकारी हैं, आपके पास इक्विटी शेयर है, इसका मतलब ये नहीं कि you will have charge on the assets, so you are not going to have any charge on the assets of the company. तो ये दो नो उम्मीद करता हूं आप समझ पाए होंगे, नो preferential rights और नो charge on Assets. बढ़ते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की ओर। पी से परमानेंट Capital, बहुत ही बढ़िया पॉइंट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है। याद रखिए Equity Shares का जो पैसा होता है ना वो परमानेंट Capital होता है, वो बिजनेस के साथ बना रहता है, टिका हुआ रहता है, ये सबसे अहम Capital होता है। Equity shares are irredeemable, ये कभी Capital लौटाया नहीं जाएगा, ये कभी रिडीम नहीं होगा। रिडीमेबल का मतलब ही होता है वापस देना या रिडीम कर लेना, वापस से निकाल लेना, लेकिन इररिडीमेबल होते हैं equity shares. The amount received from equity shares is not refundable, यानी वापस कभी नहीं मिलता by the company during its life time. Equity shares become refundable only in the event of winding up of the company. जी हां, जब कंपनी बंद हो रही होती है ना, सिर्फ तभी ही ये चांस है कि इक्विटी shareholders को पैसा मिलेगा और company decides to pay buy back the shares, यानी वापस, अ, देने की नौबत अगर कंपनी डिसाइड करे तभी ही ये हो सकता है। हालांकि इसमें भी सबसे पहले preference shares को ही प्राधान्य मिलेगा, उन्हीं पहले पैसे लौटाए जाएंगे। Equity shares का नंबर इसमें भी बाद में ही आता है। दस, equity share capital is long term capital and permanent capital of the company. तो ये Capital एक ऐसा Capital है जो लंबे समय के लिए रहेगा, परमानेंट रहेगा, कंपनी के जीवन काल तक रहेगा, लाइफ टाइम तक रहेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप ये पॉइंट समझ पाए होंगे। No no permanent capital, no no permanent capital, no preferential right, no charge on asset और परमानेंट Capital. बढ़ते हैं दोस्तों आगे, हमारा क्वेश्चन है features of equity shares, answer का नाम है नो PreFeRenCe. नो PreFeRenCe के अंदर आर से Rights, कुछ अधिकार हर shareholder को मिलते हैं, तो Equity Shares के साथ भी कुछ Rights तो होंगे। देखते हैं वो कौन से Rights हैं। Equity shareholders enjoy certain rights, जैसे right to vote, right to share in profit, right to inspect books and right to transfer shares. ये कुछ बेसिक से अधिकार हैं जो इक्विटी shareholder को मिलते हैं। सबसे पहला राइट टू वोट, आप चुन सकते हैं, आप बना सकते हैं किसी को मैनेजर, आप चुन सकते हैं कि भैया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होंगे। You have the right to vote according to your share in the company. Yes, in the, it is the basic right of equity shareholders through which they elect directors, alter memorandum or articles of association, etc. इसके अलावा right to share in profit, हक है, आप मालिक हैं तो आपको प्रॉफिट में तो हिस्सा जो है वो मिलना ही चाहिए। It is an important right of equity shareholders, they have right to share in profit, यानी उनको प्रॉफिट में हिस्सा देना ही है। When distributed as dividend, if the company is successful and makes handsome profit, they have advantage of getting large dividend as well. यानी देखिए कई ऐसे shares होते हैं जिनको एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ dividend दे दिया जाता है, फिर ज्यादा प्रॉफिट होगा तो भी उनको उतना ही मिलेगा। यहां पर इक्विटी shareholders को फायदा यह है कि जब ज्यादा प्रॉफिट होगा तो इनको ज्यादा dividend मिलेगा, इनको ज्यादा हिस्सा मिलेगा। यस, इसके अलावा राइट टू इंस्पेक्ट बुक्स, आप कभी भी जांच पड़ताल कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, कुछ झोल झपाटा घोल ग तो नहीं हो रहा है, यहां पे गड़बड़ तो नहीं हो रही है। Equity shareholders have right to inspect statutory books of their company, यानी सभी प्रकार की स्टैट्यूटरी बुक्स जो होती हैं उन्हें चेक करने का अधिकार भी Equity shareholders को मिलता है। इसके अलावा right to transfer shares, transfer कर सकते हैं shares को अपने। This equity shareholders enjoy the right to transfer shares as per the procedure laid down in the articles of association. जैसा कि नॉर्मल uh, प्रोसीजर होता है ट्रांसफर का, वैसा ट्रांसफर करने का अधिकार इक्विटी shareholders को भी दिया गया है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट भी बहुत ही सिंपल सा है, रेसिडुअल क्लेमेंट, यानी घर के भेदी हैं भैया, ये घर के आदमी हैं, इनका नंबर तो बाद में ही आएगा किसी भी क्लेम में, फिर वो प्रॉफिट का हो, dividend का हो, कोई भी हिस्सा हो, पहला नंबर इनका नहीं आएगा क्योंकि तो घर के हैं, इनको बाद में दिया जाएगा। जब मेहमान आते हैं तो पहले मिठाई मेहमान को देते हैं ना, बाद में तुमको देते हैं, वैसा ही होता है। Yes, equity shareholders as owners are residual claimants to all earnings after expenses, taxes etcetera are paid. A residual claim means the last claim on the earnings of the company, यानी इनका क्लेम जो होगा वो आखिर में होगा, पहले जो है वो preference shareholders को दे दिया जाएगा। Although equity shareholders come last, they have advantage of receiving entire earnings that is left over. हालांकि ये जो है दोस्तों आखिर में भले ही आते हों, लेकिन जो भी बचा है आखिर में वो सब इन्हीं को मिल जाता है। ठीक उसी तरह जिस तरह मेहमान आते हैं, मिठाई थोड़ी बहुत खाते हैं, बाकी जो बचा आप ही को मिलने वाला है, तो यही बात है यहाँ पर रेसिडुअल क्लेमेंट में। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। अगला पॉइंट जो है वो है फ्लक्चुएटिंग dividend. या यहां पर कोई फिक्स्ड अमाउंट तय नहीं होता। कई ऐसे केसेस होते हैं जहां पर preference shareholders को एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ dividend मिल जाता है, लेकिन equity shares के केस में ऐसा नहीं होता। इनको ज्यादा प्रॉफिट मिलने पर ज्यादा dividend मिल सकता है, कम प्रॉफिट होने पर कम dividend मिल सकता है, और प्रॉफिट नहीं होगा तो dividend इल्ले नहीं मिलेगा। Yes, equity shares do not have a fixed rate of dividend. The rate of dividend depends upon amount of profit earned by the company. If company earns more profit, the dividend is paid at a higher rate, यानी ज्यादा प्रॉफिट तो ज्यादा dividend मिलेगा। On the other hand, if there is insufficient profit or loss, board of directors may postpone the payment of dividend. यानी अगर प्रॉफिट कम हो रहा है, लॉस हो रहा है, नुकसान हो रहा है, कम आ रहा है, उतना ज्यादा हिस्सा नहीं दे पा रहे, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो मीटिंग में तय कर सकते हैं कि भैया इक्विटी वाले तो घर के, इनको बाद में दे देंगे। Yes, equity shareholders can not compel them to declare and pay dividend. यानी हम equity shareholders हैं तो हम कभी भी रौब नहीं झाड़ सकते कि हमको दो भाई, हमको जरूरत है, नहीं, पहले तो उन्हीं को देना पड़ेगा क्योंकि वो preference shares वाले हैं। The income of equity shares is uncertain and irregular. The equity shares get dividend at fluctuating rate. ये बहुत ही अहम है दोस्तों, इनको हमेशा फ्लक्चुएटिंग रेट पर ही dividend मिलता है। मुनाफा हुआ ज्यादा तो दुआ कीजिए आपको बहुत ज्यादा dividend मिल जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट है Face value. जी हां दोस्तों, face value. Yes, the face value of equity share is low, सस्ते होते हैं। It can be generally rupees ten per share और इवन रुपीज वन पर शेयर, यानी कम होता है, ज्यादा महंगा ये वाला शेयर नहीं होता है। Market value की बात करें तो market value of equity share fluctuates, बदलते रहता है कंपनी के परफॉर्मेंस पे according to demand and the supply of these shares. The demand and supply of equity shares depends on the profits earned and dividend declared. अगर परफॉर्मेंस अच्छी है कंपनी की, जाहिर सी बात है प्रॉफिट ज्यादा होगा तो उसके shares के जो Market value है बढ़ती रहेगी। लेकिन अगर डामाडोल हो रही है कंपनी का, उतना ज्यादा जो प्रॉफिट है वो नहीं हो रहा है, उतना बांट भी नहीं रही है dividend, तो लोग शायद इसको ना खरीदें और Market value गिरता चला जाए। When a company earns huge profit, market value of its shares increases. On the other hand, when it incurs losses, the market value of its shares decreases. तो उम्मीद करता हूं ये भी आसान से पॉइंट आप समझ पा रहे होंगे। Fluctuating dividend, face value, market value. बढ़ते हैं दोस्तों आगे, अगले कुछ पॉइंट्स कुछ इस प्रकार हैं। आर से Risk, आर से Right issue और बी से Bonus issue. जी हां दोस्तों, Right issue, Bonus issue एक साथ ही हम इशू करके पढ़ लेंगे, देखिएगा एकदम हाँ, जबरदस्त तरीके से। Risk की जब बात करते हैं तो याद रखिए Risk तो बहुत है, क्योंकि यहां पे हर चीज इरेगुलर है, आपका नंबर भी बाद में आने वाला है, तो Risk तो है ही ना भाई। और Equity Shares अगर आप खरीद रहे हैं मतलब Risk है, तो इसके आपको भाई आप तो एकदम एकदम कॉन्फिडेंस से आगे बढ़ रहे हैं, तो Risk अगर है लेना चाहते हैं आप तो डेफिनेटली Equity Shares परचेज कर सकते हैं। Equity shareholders bear maximum risk in the company, they are described as shock absorbers, झटका खाने के लिए तैयार होते हैं। Yes, when company has financial crisis, सब कुछ इनको ही झेलना होता है। If the income of the company falls, the rate of dividend also comes down. Due to this, market value of equity shares comes down, resulting into capital losses. हो सकता है बहुत ज्यादा नुकसान हो कंपनी को, जब नुकसान हो रहा है तब इन्हीं को सब ज्यादातर मार उसकी झेलनी पड़ती है। Thus equity shareholders are main risk takers. बहुत ही बढ़िया, सबसे ज्यादा Risk उठाने वाले Equity shareholders होते हैं। इसके अलावा दोस्तों Right issue और Bonus issue, ये दोनों टाइप के इशू होते हैं जो कंपनी shares एक्स्ट्रा में इशू करती है, उसके संदर्भ में है ये बातें। When a company needs more funds, जब कंपनी को और पैसों की जरूरत होती है for expansion purpose and raises further capital by issue of shares, the existing equity shareholders may be given priority. यानी जब कंपनी को ऐसा लगता है कि यार प्रॉफिट प्रॉफिट अच्छा हो रहा है और एक्सपांड करेंगे, कंपनी को और बढ़ाएंगे, इसके लिए थोड़ा और ज्यादा पैसा चाहिए, तो ऐसे में जो एग्जिस्टिंग Equity Shareholders होते हैं ना, उनको ही कंपनी पहले प्रेफरेंस देती है। बोलती है भाई ले तेरे को शेयर देती हूं और और shares खरीद, कंपनी का और ज्यादा मालिक बन जा और तेरे को और प्रॉफिट मिलेगा भविष्य में। यस, तो इसी को कहते हैं Right issue. The shares are offered to equity shareholders first in proportion to their existing share holding. अभी अगर उनके पास ज्यादा shares हैं तो उनको पहले Right issue किया जाएगा, ज्यादा उनको shares दिए जाएंगे, दिए जा सकते हैं अगर उनकी इच्छा हो और खरीदने की। इसके अलावा Bonus issue की बात करें तो इसका भी अधिकार Equity Shares को होता है। यहां पर दोस्तों बोनस यानी आप समझ लीजिए गिफ्ट में और shares कंपनी दे रही है, उसको फायदा हो रहा है, तो bonus shares are issued as a gift to equity shareholders. These shares are issued free of cost to existing equity shareholders. जी हाँ, एग्जिस्टिंग अगर आप shareholder हैं इक्विटी वाले तो आपको बोनस फ्री में कंपनी बोनस shares फ्री में दे सकती है। These are issued out of accumulated profits, जो भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, जो भी ज्यादा प्रॉफिट हुआ है उसी में से बोनस shares दिए जाते हैं। Bonus shares are issued in proportion to the shares held, thus capital investment of equity shareholder tends to grow on its own, यानी उनका Capital जो है वो धीरे धीरे बढ़ता है अगर बोनस shares मिलते रहते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये दो पॉइंट्स भी आप समझ पा रहे होंगे, right issue bonus issue, right issue bonus issue, दोनों का फायदा इक्विटी शेयर होल्डर्स को मिल सकता है। दोस्तों आखिर में कुछ पॉइंट्स की बात करें तो यहां पर सी से Controlling power और सी से Capital Appreciation. जी हां, Controlling power और Capital Appreciation. याद रखिए दोस्तों, इक्विटी शेयर होल्डर्स मालिक हैं तो वो कंट्रोल तो कर सकते हैं चीजों को, उनको वोटिंग का अधिकार है। रियल मास्टर्स इन्हें हम कंपनी का कह सकते हैं, ये असली मालिक हैं और इसीलिए ये पावर को कंट्रोल करते हैं। The control of company is vested in the equity shareholders, यानी सारा अधिकार जो है वो इक्विटी शेयर होल्डर्स के हाथों में होता है। They are often described as the real masters of the company. It is because they enjoy exclusive voting rights. दूसरे शेयर होल्डर्स को वोटिंग का अधिकार नहीं होता, इनको होता है और इसीलिए तो ये असली मालिक हैं। The act provides the right to cast vote in proportion to share holding. They can exercise their voting right by proxies without even attending the meeting in person. By exercising voting right, they can participate in the management and affairs of the company. Voting right के जरिए ही तो ये मैनेजमेंट में हिस्सा ले सकेंगे, ये, अ, पार्टिसिपेट कर पाएंगे डिसीजन मेकिंग के अंदर। They elect their representative called as directors for management of the company, यानी यही चुनते हैं कौन डायरेक्ट करेगा कंपनी के अफेयर्स को, कौन कंपनी को आगे लेकर जाएगा, कौन कंपनी को चलाएगा, इनके वोटिंग से ही तो तय होता है। They are allowed to vote on all matters discussed at the general meeting, यानी कोई भी मीटिंग में मुद्दा हो उसके ऊपर ये अपनी राय देते हैं, ये वोटिंग भी कर सकते हैं। Yes, thus equity shareholders enjoy control over the company. बढ़ते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की ओर, Capital Appreciation. इनका Capital जो है ना, जो इन्होंने पैसा लगाया है ना, वो बढ़ता है, वो इंक्रीज होता है। Share capital appreciation takes place when market value of shares increases in the share market. Profitability and prosperity of the company enhances reputation of the company in share market and it facilitates appreciation of market value of equity share. जैसा मैंने आपको बताया, कंपनी को अगर फायदा हो रहा है तो उसके shares का भाव बढ़ रहा है, उसकी Market value इंक्रीज हो रही है, इसी से तो Capital इंक्रीज हो रहा है ना, इसी से तो जो लगाया हुआ पैसा है वो दिन दुगना रात चौगुना तरक्की कर रहा है। तो इसी को कहते हैं Capital Appreciation, जहां डाला हुआ पैसा, लगाया हुआ पैसा अप्रिशिएट हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सारे पॉइंट्स आप समझ पाए होंगे। क्वेश्चन का नाम features of equity share जरूर लिख करके प्रैक्टिस कीजिएगा, ऐसे ही नहीं वरना आगे का पार्ट पीछे का सपाट हो जाएगा। याद रखिए नो प्रेफरेंस, याद रखिए नो प्रेफरेंस। क्वेश्चन का नाम features of equity shares, answer का नाम no preference, where no preferential right, no charge on assets, P से परमानेंट Capital, आर से Rights और Residential claimants, इसके अलावा एफ से फ्लक्चुएटिंग dividend और Face value. यहां पर दोस्तों याद रखिए Face value के साथ ही market value, face value, market value, face value, market value, face value, Market value. इसके अलावा दोस्तों आर से Risk और Right Issue, आगे Bonus issue, इसके साथ ही Right issue, bonus issue, Right issue, bonus issue और आखिर में Controlling power and Capital appreciation. उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सारे पॉइंट्स आप लिख करके जरूर प्रैक्टिस करेंगे और इसी साथ हम आज का वीडियो यहां समाप्त करते हैं। तो दोस्तों हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.